nagpur जिले के सावनेर तहसील के पाटन सावंगी के पास स्थित वाकड़ी ग्राम में स्थित है। करीब 1200 शताब्दी का प्राचीन शिव मंदिर या कहे छोटा महादेव यहाँ पर मौजूद है।
सावनेर तहसील के वाकोड़ी स्थित करीब 16 एकड़ जमीन में फैले नैसर्गिक सुंदरता से ओतप्रोत इस प्राचीन शिव मंदिर की अनेक विशेषताओं के साथ अनेक किंवदंतियां भी जुड़ी हुई है। करीब 60 से अधिक स्तंभों पर विराजमान इन मंदिर की पहली विशेषता है कि ये भगवान शिव के चरण पचमढ़ी से निकली कन्हान नदी के किनारे होने के साथ ही मंदिर में विराजमान काले रंग के पत्थरों से बना भव्य शिवलिंग और इस शिवलिंग की सबसे बड़ी विशेषता यानी शिवलिंग पर पाए जाने वाले लाल रंग के धब्बे, जिसके बारे में बोला जाता है कि करीब 300 वर्ष पूर्व हिमालय से पधारे संत गंगागीर महाराज महान शिव भक्त तपस्वी ने हिमालय से पैदल चलकर गांव वाकोड़ी पहुंचकर वहां के लोगों को बताया कि वे भगवान शिव जी के दृष्टानुसार यहां सात दिवस तपस्या करने पहुंचे हैं। बशर्त उन सात दिनों के उन्हें यहाँ उनकी तपस्या में कोई भी खलल ना हो। शुरुआत में तो गांव के लोग ये बात मान गए, लेकिन तीसरे चौथे दिन उनका धैर्य टूट गया और गांववासी मंदिर पहुंचे तथा मंदिर के कपाट बंद कर तपस्या कर रहे तपस्वी के तपस्या में खलल डाल दरवाजा पीटने लगे, जिससे तपस्वी की गंगागीर महाराज की तपस्या भंग हुई और जब तक ग्रामवासी दरवाजा तोड़ पाते तब तक तपस्वी ने पास ही रखे त्रिशूल से अपना सिर काट कर अपने रक्त से शिवजी का रक्त अभिषेक कर गत प्राण हो गए। तब से शिवलिंग पर रक्त के लाल धब्बे स्पष्ट रूप से आज भी देखे जा सकते हैं। साथ ही इस पुरातन मंदिर परिसर की एक और विशेषता है जो हूबहू पचमढ़ी स्थित नागद्वारी तथा चौरागढ़ का छोटे स्वरूप का आभास कराती है। इस पुरातन शिव मंदिर के प्रांगण से थोड़ी ही दूरी पर छोटा चौरागढ़, चित्रशाला माता, हनुमान जी आदि करीब दर्जनों छोटे बड़े मंदिर मानो नागद्वारी तथा पचमढ़ी की यात्रा अनायास ही याद दिलाते हैं। नैसर्गिक छटाव से भरपूर इस पुरातन मंदिर के जीर्णोद्धार का कार्य मंदिर व्यवस्थापक समिति द्वारा बड़े पैमाने पर किया जा रहा है तथा इस प्राचीन मंदिर के महाराष्ट्र राज्य के पुरातन मंदिरों में शामिल कर इस प्राचीन धरोहर को सजोने की गुहार पूर्व मंत्री, विधायक तथा अन्य नेताओं से की जा रही है ताकि इस मंदिर का इतिहास तथा महत्व आम जनता को मालूम हो। इसके प्रयास मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष देवीदास मदनकर, सचिन अतुल बांगरे, उपाध्यक्ष रघुनंद पराते व समिति सदस्य तथा शिव भक्त किशोर मुसड़े, अशोक तांडुड़कर कर रहे हैं। मंदिर के विश्वस्त बताते हैं कि इस मंदिर में एक अष्टाधातु का बड़ा घंटा था जिस पर सन बारह सौ चौरानवे अंकित था। यह उन्होंने क्या पूरे गांव ने देखा है, किंतु करीब 12 से 15 वर्ष पहले मंदिर से यह घंटा चोरी हो गया तथा शिवलिंग पाए जाने वाले रक्तनुमा लाल धब्बे ऐसे पत्थर पाए जाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होने की बात जानकर कहते हैं, जो प्रचलित तपस्वी द्वारा किए गए रक्त अभिषेक दंतकथा की पुष्टि करती है।
इस पुरातन शिव मंदिर में महाशिवरात्रि, श्रावण मास, नवरात्रि में भव्य मेला लगता है। इस मंदिर में आकर शिव भक्त अपनी मनोकामनाएं पाते हैं। शीघ्र ही इस मंदिर का जीर्णोद्धार होकर फिर से शिव भक्त अपने भोलेनाथ शिव शंकर के दर्शन तथा पूजा अर्चना, अभिषेक आदि कर अपनी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। ये पुरातन शिव मंदिर वाकोड़ी ग्राम में स्थित है, जो nagpur भोपाल महामार्ग पर 33 किलोमीटर दूरी पर तो तहसील मुख्यालय सावनेर से करीब 20 किलोमीटर दूरी पर स्थित है।
ये मंदिर जो हमारे गांव में है ये लगभग 1200-1500 साल पुराना मंदिर है। उसके बावजूद आज से लेके 300 350 साल पहले एक गंगागीर करके महाराज हुए, जिन्होंने हिमालय में अपनी तपस्या कर रहे थे। वहाँ पे भोलो भोलेनाथ ने उनको साक्षात्कार दिया कि आप फला फला एरिया में सावनेर में वाकुड़ी करके गांव है, वहाँ पे जाइए और वो एरिया का उद्धार कीजिए। तो उसके बाद वो बकुड़ी गांव आए। आने के बाद आज सौ तीन सौ चार सौ साल पहले की बात है। आने के बाद उन्होंने पूरे गांव वालों को जमा किया, उनको बताया कि भाई मुझे यहाँ पे सात दिन तपस्या करना है, आप लोग कोई मुझे तकलीफ न दे सात दिन के लिए। लोग उस वक्त उन्होंने हो बोला। बाद में उन्होंने दूसरे दिन से तपस्या शुरू की। जैसे तपस्या शुरू की, एक दिन हुआ, दो दिन हुए, तीन दिन हुए। बाद में लोगों को ऐसे लगा कि भाई अकेले महाराज अंदर में कर क्या रहे हैं, उनको आश्चर्य होने लगा। फिर एक दिन, चौथे दिन एक गृहस्थ ने वो दरवाज़ा तोड़ा और जैसे भी लोग अंदर घुसे, वो महाराज का जो रौद्र रूप उन्होंने धारण किया और बाजू में पड़ा था एक त्रिशूल, वो त्रिशूल लिया और अपने गले को काट डाला और वो जो खून बह रहा था वो खून उन्होंने अपने वो शिवपिंड को लगा लिया और वहाँ से लेके आज तक वो खून के धब्बे उस वहाँ पे अभी भी है। हालांकि 300-400 साल पहले की ये बात होने के बावजूद भी लाखों करोड़ों बार लोगों ने अभिषेक किया, दही, दूध, तूप, पानी वगैरह का लाखों करोड़ों बार अभिषेक हुआ, मगर वो धब्बे आज भी वहाँ पे कायम है। ये ये मंदिर की खास विशेषता है।
वहाँ पे घंटा था, उसके ऊपर लिखा था बारह सौ चौरानवे ईस्वी सन पूर्व।
हम्म,
वो घंटा यहाँ से चोरी हो गई।
अच्छा।
अब चोरी होने के बाद में उस वक्त जो ट्रस्टी थे उन्होंने उसकी रिपोर्ट पुलिस स्टेशन में दी नहीं।
हाँ।
अगर वो रिपोर्ट पुलिस स्टेशन में दी होती तो ये मंदिर आज पुरातत्व विभाग में अपने इसमें ले लिया होता।
हम्म, वो मंदिर को ले लिया होता।
हाँ।
एक्चुअली ये देवस्थान मैं इस मंदिर के साथ में जब से जुड़ा हूँ, वास्तव में लगता है कि अपना ये विदर्भ का एक शिवलिंग है और इतना मतलब यहाँ ये होता है कि जिसकी कोई सीमा नहीं है। और इस मंदिर के माध्यम से जो भी लोग आते हैं या हम लोग जब से आ रहे हैं तो अनेक दूर दूर से, दिल्ली से तक लोग आते हैं, कहीं से अनेक अनेक ज़िले से लोग आते हैं। और उनका यही है कि हम लोग भाई बहुत दिन से जुड़े हुए हैं। बाकी उस इतना पुराना मंदिर होने के बावजूद भी आज तक जिस मन, मंदिर का जो ये होना था वो हुआ नहीं है। तब भी अभी जो ये तीन चार साल में मंदिर में आने वाली भक्तों की बोलो या सभी भाविक लोगों की जो संख्या बढ़ी है और बहुत ही अच्छा प्रतिसाद मिल रहा है। लोगों को मतलब ये मान्य है कि भाई सही में ये मंदिर जो है ये विदर्भ का शिवलिंग है और इस दिशा से लोग आते हैं, अपना दर्शन करते हैं।
हम व्यवस्था इनकी जिस तरह की उनको व्यवस्था चाहिए उसकी व्यवस्था हम कर देते हैं। और ऐसे नहीं है कि वो पूरा महाराष्ट्र के अंदर में से, विदर्भ के अंदर से ये छोटा महादेव यात्रा है। जैसे पचमढ़ी की यात्रा बोलते महादेव की यात्रा तो उस समय के यहाँ पे भी एक छोटी यात्रा तैयार होती है, जो अधिक मास में और श्रावण मास में बहुत दूर दूर से लोग आते हैं यहाँ से। और उनकी जो श्रद्धा बैठी है यहाँ पर, हाँ ऐसे ही कहा जाएगा। और उनसे जो भी बनता है वो वहाँ पे मदद भी कर रहे हैं। वो लोक सेवा की वजह से हम उसको विकास कार्य के लिए यूज़ कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं उसका, और विकास होता रहेगा।
INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।